हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके यूट्यूब channel Rao ce forum पर। देखिए फ्रेंड्स, ये चैनल टेक्निकल का भी है और नॉन टेक्निकल का भी है, यानी रिगार्डिंग इंजीनियरिंग। तो इंजीनियरिंग के एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आते हैं टेक्निकल और नॉन टेक्निकल, उस सब के लिए आपके इन्फॉर्मेटिव चैनल है। तो देखिए आज जो है कि strengthofmaterial या इसको बोल सकते हैं mechanicsofsolid, उसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, तो ये एक सब्जेक्ट है mechanicsofsolid या फिर strengthofmaterial, दोनों सेम है, बट कुछ चीज़ें कॉमन है उस चीज़ को हम देख लेंगे या, या फिर कुछ चीज़ें डिफरेंट है उसको भी हम समझेंगे। ठीक है, फिलहाल जो लेक्चर और नंबर वन है उसमें हम क्या चीज़ देखने वाले हैं आज देखिए। तो दोनों लोग इसको देख सकते हैं, civil and mechanical mechanical engineers लोग। तो जो Chapter 1 था stress and strain, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान देना फ्रेंड्स, stress and strain में क्या है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि स्ट्रेस को हम बोल देते हैं प्रतिबल, क्या बोलते हैं, प्रतिबल, ठीक है, और स्ट्रेन को हम बोलते हैं विकृति, यानी चैप्टर का नाम है प्रतिबल और विकृति। ठीक है, तो पहले हम प्रतिबल और विकृति को समझते हैं कि क्या है बेसिक बात। अभी तो हम आगे देखेंगे कि कैसे ये आया, कहाँ से आया, आगे इसका डीप स्टडी करेंगे, बट थोड़ा सा अभी हम लोग बेसिक देख लेते हैं कि क्या है एक्चुअली। ठीक है, और थोड़ा सा इंट्रोडक्शंस। तो देखिए, प्रति मतलब नाम से लग रहा है, प्रतिबल मतलब बल के विरुद्ध फोर्स लग रहा है, तो इसको हम बोल सकते हैं कि आपका रजिस्टिव है, प्रति मतलब रजिस्टिव, अब बल मतलब तो फोर्स है ही है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि किसी भी हम बॉडी जब फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, पर तो वो क्या हो रहा है, वो प्रतिरोध कर रहा है ना, उसको विरुद्ध जो है कि उसका रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है कि हम भी इतना फोर्स लगाएँगे, डेवलप करेंगे। तो ये चीज़ है आपका स्ट्रेस है, यानी स्ट्रेस डेवलप होगा आपका, प्रतिरोध, प्रतिबल उसको बोलेंगे। और विकृति को देखिए क्या बोलते हैं। देखिए ध्यान रखिएगा कि जब भी, भी किसी बॉडी में फोर्स लगाते हैं तो एक विरूपण होता है, यानी in the sense we can say that deformation, यानी शेप में चेंज होगा, लेंथ में, वॉल्यूम में, तो बहुत सारे चेंजेस आएँगे हर डायमेंशन में, तो उसको बोलते हैं विकृति। ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि एक रॉड है, ध्यान दीजिए, एक रॉड है या फिर एक्सिस में एक हम बाहर की तरफ फोर्स लगा, ध्यान रखिए एक एक डायरेक्शन आपको ध्यान देना है कि तीर एरो कहाँ पर लगा रहे हैं, बाहर तरफ है या अंदर तरफ है। तो बॉडी जो आपका उसके सेक्शन के बाहर तरफ फोर्स लग रहा है। देखिए ध्यान रखिएगा कि हम तो ये जो इसका मेन लेंथ है, अब थोड़ा सा हम बढ़ा दिए, अब देखिए समझिए क्या इसमें डिफरेंस है। तो ये आपका रहा आपका एफ ई सेम है, ये एफ ई है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा जो इसका मेन लेंथ है वो तो हम सीधे बनाएं कि आप समझ सकें। तो यहाँ हम देखेंगे कि जो एल है इसकी लेंथ मान लीजिए एल है और इसके ऊपर सेम लंबाई है एल है, लेकिन हम ये चीज़ देख रहे हैं कि ये थोड़ी सी लेंथ इंक्रीज कर गई, इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो ये देखिए हल्का सा लेंथ इंक्रीज मैं थोड़ा सा अधिक दिखाऊँ बट आप समझने के लिए आप देख लीजिए ये डेल्टा एल है। तो डेल्टा हम इसको डिनोट करेंगे, इसको बोल सकते हैं हम लोग कि जो मतलब चेंज इन लेंथ है, यानी कि हम बोल सकते हैं इसको कि लंबाई में जो परिवर्तन आ रहा है, ठीक, यानी फोर्स लगाए बाहर तरफ आए तो लंबाई बाहर तरफ ही बढ़ेगा, फोर्स अंदर लगाते तो अंदर आता, तो लंबाई में परिवर्तन। तो ये जो विकृति है फ्रेंड्स, तो विकृति हम समझ लेते हैं कि इसको हम डिनोट कैसे करेंगे, ठीक है, डिनोटेड बाय हम लोग ई से डिनोट करते हैं, किससे, ई से। तो ई इक्वल टू होता है friends delta L divide by L. तो डेल्टा एल क्या है नाम को दिखा दिए कि कितनी लेंथ इंक्रीज की है, यानी इसमें इंक्रीज से हम बोल सकते हैं कितना चेंज हुआ है, या बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है, दोनों चीज़ हो सकती है, क्योंकि फोर्स हम बाहर लगाए हैं। और जो एल है क्या फ्रेंड्स, आपका प्रारंभिक लंबाई यानी कि ओरिजिनल लेंथ है। तो फोर्स को बाहर और अंदर लगाने से आपके क्या चेंज आ रहे हैं उसको बोलते हैं डेल्टा एल। तो ध्यान रखिए क्या निगेटिव होगा और पॉजिटिव होगा, कैसे कब होगा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चेंज इन लेंथ है और एल क्या है, प्रारंभिक लंबाई यानी कि ओरिजिनल लेंथ, ठीक है। तो बिल्कुल बेसिक्स हम देखेंगे फ्रेंड्स, आप बिल्कुल बने रहिए इस चैनल पे, मैं सारी चीज़ें आपको बता दूंगा, फिर आपको दोबारा बेसिक्स उठाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा, ठीक है, ओरिजिनल लेंथ। अब इसके डायमेंशन की बात करेंगे, जिसको बोलते हैं बीमा, कि तो किसी भी क्वांटिटी का बीमा होता है कि हम इसको किसी मेजर करते हैं। तो ध्यान रखिएगा जो ऊपर भी लेंथ है नीचे भी लेंथ है, तो लेंथ लेंथ कट के आप क्या हो जाएगा, बीमाहीन हो जाएगा, मतलब कोई इसका डायमेंशन नहीं होता, it has dimension less quantity. तो दोनों बाइलिंगुअल फ्रेंड्स आप समझ सकते हैं कि हिंदी वाले भी समझ लेंगे और इंग्लिश वाले भी, जैसे भी आपको लिखना हो आप जो कि इसको नोटिस कर लीजिएगा, ठीक है। आइए हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं प्रतिरोध पे, सॉरी प्रतिबल पे, ठीक है। जो प्रतिरोधक फोर्स है वो है क्या, तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर एक बॉडी है, मान लीजिए, समझिएगा एक स्पेसिमेन है, हम इसमें देखिए फोर्स की दिशा क्या है, डायरेक्शन क्या है, एरो कहाँ पे, अंदर तरफ है, ठीक है। तो फोर्स की दिशा जो कि अंदर है, मान लीजिए एफ है, ठीक है, एफ हम लिख लेते हैं, तो फोर्स की डायरेक्शन मान लीजिए एफ है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसके लेंथ में थोड़ा सा डिक्रीमेंट आएगा ना, घट रहा है, बिल्कुल समझते चलिए, ठीक है, घट रहा है। तो एक चीज़ ध्यान रखना आपको कि ये जो थोड़ा सा मतलब इस अंदर तरफ सिकुड़ रहा है ना, दब रहा है, कंप्रेस हो रहा है ना, उसको बोल सकते हैं हम लोग कंप्रेसिव, श्रिंकेज तो नहीं बोल सकते, सिकुड़ तो नहीं है, बस कंप्रेस करें, इसको बोल सकते हैं हम लोग तो संपीड़ित बोल सकते हैं कि संपीड़ित में, कंप्रेशन स्टेट में है।
तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड, ये जो हम लोग अंदर तरफ फोर्स लगा रहे हैं तो ये, ये चाहेगा कि हम अंदर ना हो, ये चाहेगा कि हम अपनी लेंथ को ना रिड्यूस करें, ना कम करें, तो ये बाहर तरफ फोर्स लगाता है। देखिए हम छोटा छोटा एरो दिखाएं यहाँ पे, देख सकते हैं आप, ये पूरा स्पेसिमेन है और ये छोटा छोटा एरो बाहर तरफ लगा है। देखिए आप, एक फोर्स ये अंदर दाब रहा है तो सेम छोटे उतने ही अमाउंट में एक फोर्स बाहर भी उसको प्रेस करेगा। तो याद रखिए कि ये जो फोर्स लग रहे हैं, ये जो लोड है ना फ्रेंड्स, ये equal and opposite direction में लोड लग रहा है। तो देखिए जब अंदर दाब रहा है तो ये बाहर तरफ धकेल रहा है ना, पुश कर रहा है। तो ये बाहर तरफ पुश कर रहा है तो जो अपोजिट दिशा में जो फोर्स लग रहा है इक्वल अमाउंट में ना, क्या बोल सकते हैं उसको, विपरीत दिशा में, लेकिन सेम मैग्नीट्यूड का होता है, सेम अमाउंट होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जो अपोजिट मतलब जिसमें जो अप्लाई कर रहा है करेगा वो जो है कि उसी वही जो फोर्स होता है ना फ्रेंड्स, वो इसी को बोलते हैं रजिस्टिव फोर्स, ठीक है। तो या फिर इसको बोलते हैं हम लोग अप्लाइड फोर्स। तो हम लोग दोनों इसलिए लिखते हैं कि फोर्स अपन लिखते हैं क्योंकि दोनों का अमाउंट सेम होता है, बस दिशा जो है क्या बोलते हैं डायरेक्शन चेंज होता है। तो क्या बोलते हैं मैग्नीट्यूड शुड बी सेम या magnitude will be same but in opposite direction. तो यह परिमाण जो होता है उसका मैग्नीट्यूड होता है वो सेम होता है, बट दिशा क्या होता है उसकी अपोजिट हो जाता है, उल्टा हो जाता है। तो इसको हम बोल सकते हैं कि जो स्ट्रेस है अगर उसको हम एक तरह से मतलब मैथमेटिकली अगर दिखाएं हम लोग, तो इसको एक तरह से देखिए जो डिनोट करने का प्रोसेस है वो पी से करेंगे, एफ से या फिर सिग्मा से करते हैं। और सिग्मा इक्वल टू होता है फ्रेंड्स एफ अपान ए, या फिर हम बोल सकते हैं applied force divide by cross sectional area. क्या उसको बोल सकते हैं क्रॉस सेक्शनल एरिया, या फिर बोलते हैं अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बोलते हैं उसको हिंदी में। क्या बोलते हैं एफ, उसको बोलते हैं अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो अनुप्रस्थ काट क्यों बोले, क्रॉस सेक्शन क्यों बोले, उसको हम बताते हैं, ठीक है, उसको समझिए। अभी हम नेक्स्ट में डिस्कस कर देंगे इसी वीडियो में, ठीक है। तो आप बने रहिए, तो यहाँ ध्यान देखिए। तो जो अप्लाइड फोर्स यानी जो फोर्स लगा रहे हैं, यानी लगा हुआ फोर्स यानी लगाया गया बल, इस ध्यान के लगा बल डिवाइड बाई जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, तो अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है, ठीक है, क्षेत्रफल, ठीक है। अब देखिए जो फोर्स लगा रहे हैं उसकी, उसका यूनिट क्या होगा फ्रेंड्स, एम के सिस्टम में आपका जैसे न्यूटन, ये मीटर स्क्वायर, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इसका क्या होती है, बीमा होती है। तो बीमा में पूछ लेता है, एक एक चीज़ आप नोटिस करना आपको कि एकदम बिल्कुल पहले अच्छे से पढ़ लीजिए, एग्जाम में कैसे डील करना उसको हम बताएंगे, बट अभी आपको ऐसे ही पढ़ना है। तो देख लीजिए, तो यहाँ पे नोटिस है कि यहाँ देखिए किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, क्या है, या फिर बोल सकते हैं mega newton per metre square. Mega मतलब क्या होता है, ठीक है, टेन के पावर सिक्स होता है फ्रेंड्स, या फिर इसको बोल सकते हैं गीगा न्यूटन, क्या बोलते हैं, गीगा न्यूटन जो होता है एक और है। तो मेगा, गीगा, किलो, हेक्टो, ये जो ये क्या है, ये सब तो मतलब आपके पैमाने हैं, ठीक है। तो ये आपका गीगा का होता है ten power nine newton per metre square होता है, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिए फोर्स अपन एरिया होता है, ये जो नोटिस। तो हम एक एक पॉइंट्स नोटिस करेंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो सबसे बड़ी ये हम देख लेते हैं फ्रेंड्स कि मतलब अभी हम देखें दोनों का परिचय क्या है, हल्का सा देखें। अभी हम बात करें कि ये कैसे डेवलप होता है, ठीक है, ये stress, ये आपका Strain. तो ये जो stress और strain मतलब जो हम प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं या फिर जो भी क्वांटिटी पढ़ रहे हैं, तो ये डेवलप कैसे होता है? फिर डेवलप होता है आपका इसी load से ही। तो इसके रीजन क्या है फ्रेंड्स, कारण क्या है? ये load. तो load के बारे में जानना जरूरी है तो अभी तो हम इंट्रोडक्शन पढ़ें, अब load के बारे में जानते हैं। अब load के बारे में जाने की फिर इसी load के करस्पॉन्डिंग जो stress आएंगे या फिर जो strain आएंगे उसको देख लेते हैं। ये पूरा आपका कंप्लीट एक तरह से topic हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, तो जो load क्या है, पहले load के बारे में देख लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। Load क्या है, ठीक है, उसके बाद dead load, live load, उसके बाद axial tensile load, axially compressive load, shear load. तो ये तीन चार load हैं, चार load के बारे में हम पढ़ लेते हैं वन बाई वन। तो क्या है, तो पहले कि ध्यान रखिए कि जब भी, भी कोई हम मान लीजिए कोई स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि कोई भी अगर स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं तो स्ट्रक्चर बना रहे हैं या फिर या फिर हम कोई मशीन डिज़ाइन कर रहे हैं ना, जैसे mechanical में क्या करते हैं, कोई भी मशीन डिज़ाइन करता है लोग, ठीक है, कोई भी मेंबर डिज़ाइन करता है, कोई भी मतलब रेबिट डिज़ाइन करता है, रेबिट बताता है, कोई पार्ट हो गया मशीन का, ठीक है, रेबिट हो गया, नट बोल्ट बना आदि बना लेता है, ठीक है, नट बोल्ट बना लिया, और ब्रिज का हो गया, सिविल इंजीनियरिंग के ब्रिज बनाते हैं, डैम बनाते हैं, ठीक है, फिर कोई इक्विपमेंट्स बना लेते हैं, कोई भी मेंबर हम डिज़ाइन कर लिए। तो डिज़ाइन करने का मतलब क्या है फ्रेंड्स कि हम किस लिए डिज़ाइन कर रहे हैं, तो डिज़ाइन करें तो एक पर्पज़ होगा, एक प्रैक्टिकल यूज करेंगे उसका हम लोग, ठीक। तो प्रैक्टिकल जब यूज करते हैं फ्रेंड्स, तो प्रैक्टिकल यूज में हम लोग क्या करते हैं, load अप्लाई करते हैं। तो इससे हम लोग क्या करते हैं, तो हम उसको बाह्य कारक देते हैं कि हम लोग किस रीजन से बना रहे हैं, इससे आदमी चलेगा या फिर कोई मशीन रन करेगी या जो भी कुछ होता है, तो जो बाह्य कारक है, अब बाह्य कारक की वजह से जो उसमें चेंजेस आ रहे हैं, इसी ध्यान रखिएगा, जो एक्सटर्नल जो काज है ना, जो एक्सटर्नल काज है, तो उसके लेंथ में क्या वेरिएशन हो रहा है, ठीक है, लेंथ में क्या आ रहा है, यानी कि उसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई जो भी कुछ होता है ना, उसके स्ट्रेंथ में क्या चेंज आ रहा है, कितना वो डिफॉर्म कर रहा है ना, कितना वो चेंज हो रहा है, यानी कि उसके शेप में चेंजेस हो रहा है। तो ये जो बाकी सारे चेंज हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, उसी को बोलते हैं load. क्या उसे बोलते हैं, load. तो ये जो पूरा थ्योरेटिकल हम आपको बता रहे हैं उसको आपको ध्यान से सुनना है और अपने ओन वर्ड में आपको लिखनी है नोट्स, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। तो अगर आप नोट्स नहीं बनेगा आप कमेंट में कर सकते हैं कि हमको नोट्स चाहिए, कैसे क्या करना है, मैं आपको नोट्स राइटिंग बता दूंगा, ठीक है। तो ये आपका load है, इसे बोलते हैं load, ठीक। या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि load या फिर मोशन, यानी कि कोई बॉडी अगर मोशन कर रही है तो वो स्टॉप में हो सकता है, स्टॉप करो तो मोशन हो सकता है। तो एक्सटर्नल जो काज क्या होता है आपका load होता है या फोर्स होता है। आइए बात करते हैं ना डेड load और लाइव load की। तो फ्रेंड्स जो डेड load होता है ना, डेड load का मतलब क्या है, वो अचल ही है, मतलब कि अस्थाई है, ठीक है। तो अस्थाई यानी कि क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि वो पोजीशन प्लेस और उससे चेंज नहीं हो रहा है, कांस्टेंट है, कहीं भी जाएंगे उतना ही लोड उसका रहेगा। अब क्या एक्चुअली वन एक वर्ड में क्या रहेगा, उसको बोलते हैं अचल, मतलब कि वो क्या है, कांस्टेंट रहेगा ना, इसको बोल सकते हैं तरह से। तो एक तरह से ये ध्यान रखिएगा कि और जो लाइव लोड क्या है, अस्थायी है, मतलब ये वेरी करता है ना, टाइम हो गया, प्लेस हो गया, यहाँ से वहाँ गए कहीं भी है, तो ये वेरी करता रहता है, एक्सटर्नल का देख के हम बढ़ा लेते हैं, ठीक है, इसको चेंज कर लेते हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो फ्रेंड्स डेड लोड है ना, वो क्या है, वो आपका यानी कि कांस्टेंट है। ध्यान रखिए कि जो कोई भी वस्तु है, ठीक है, कोई वस्तु है जो जिसका मतलब एक तरह से भार या फिर जिसका लोड ना, जैसे बोल सकते हैं जिसका भार या जिसका लोड जो है कि वो क्या रहे, न बदले ना, न बदले, किसके कहीं कहीं पे जाए न बदले, वो कांस्टेंट रहे, या फिर इसको बोलते एक बोल सकते हैं वो सेल्फ वेट, क्या बोल सकते हैं उसको, सेल्फ वेट। तो सेल्फ मतलब जो स्वयं का भार, जो खुद का भार, जैसे आदमी अगर दस किलो का कहीं भी रहेगा दस किलो का रहेगा, मशीन अगर आपकी दस टन की कहीं भी रहेगा वो दस टन की होगी, तो जो उसका सेल्फ वेट है उसको बोलते हैं डेड लोड। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जैसे आदमी का खुद का भार हो गया, आ, कोई मतलब बकरी का वेट हो गया, बकरी तो बढ़ती रहती है ना, तो लेकिन लाइव लोड बट ठीक है, कोई बात नहीं, बकरी मत लीजिएगा। तो क्या हुआ समझ लीजिए, क्या खुद का सेल्फ वेट कांस्टेंट रहता है, ठीक है, मशीन का हो गया, ब्रिज का हो गया, डैम का हो गया, सब क्या कांस्टेंट है। But we can say about live load, मतलब what type of what type of structure can mean live load. तो इसको बोल सकते हैं हम लोग अलग से ना, या फिर बोल सकते हैं कि एक्सटर्नल, जैसे बोल सकते हैं जिसका मान बदल रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे मतलब क्या है कि कहीं अलग स्थान पे उस पर अलग लोड लगाया जा रहा है, कहीं अलग, तो ये जो चेंजेस हो रहा है ना, या इसको बोल अध्यारोपित भाव बोलते हैं, उसको बोलते हैं एक तरह से, क्या बोलते हैं, अध्यारोपित, मतलब कि इम्पोज्ड लोड। तो जो इम्पोज हो रहा है उसको अलग से मतलब कि थोपा जा रहा है उस पर कि हाँ भाई इतने लोड आपको अलग चलना है, एक्सटर्नल बल है, वो उसी बोलते हैं लाइव लोड। समझ में आ रहा है? जैसे कि आप एक चीज़ समझ सकते हैं कि मान एक ब्रिज है ना, एक ब्रिज है, या फिर आप क्या है जो मतलब किस तरह से बदलता रहे, तो एक ब्रिज है, ब्रिज पे गाड़ी जा रही है, आदमी जा रहा है, हर चीज़ जा रहा है, तो वो क्या जो मान है आपका लोड का वो तो वेरी करा, रेलगाड़ी है पटरी पे चली गई, कभी ब्रिज पे चली गई, तो उस जो ब्रिज है वो तो खुद का उसका वेट है, बस रेलगाड़ी भी उसे पास कर रही है, तो क्या हुआ। मान लो एक एग्जांपल ले लेते हैं फ्रेंड्स कि एक स्पेसिमेन एक बॉक्स है, ईंट है, उसका उसका पाँच किलो का है, अलग से फिर हम लोग दो किलो का या फिर तीन किलो लोड लगा दे रहे हैं, तो अलग से जो लोड लगा रहे हैं ना वही आपका लाइव लोड हो गया, जो खुद का उसका वेट है वो आपका क्या हो गया, डेड लोड हो गया। ये चीज़ समझिएगा तो ठीक है, फाइव के जी ये जो आपका हो जाएगा लाइव लोड। तो समझ गए आप लाइव लोड और डेड लोड क्या होता है, ठीक है। एक ब्रिज है, उसका खुद का वेट आपका हो गया डेड लोड, उस पर गाड़ी गई, भार बढ़ गया, अलग से जो अध्यारोपित बल हो उसको बोलते हैं लाइव लोड। आइए बात करते हैं एक्सियल एंड टेंसाइल लोड की। तो एक्सियल एंड टेंसाइल लोड या फिर एक्सियल टेंसाइल लोड या फिर एक्सियली कंप्रेसिव लोड है क्या? तो एक्सियल मतलब उसको अक्षीय बोल सकते हैं, अक्ष पे लग रहा है, एक एक्सिस पे ही है, और टेंसाइल मतलब तनाव बल। अब ध्यान तनाव बल क्या है, अभी हम पीछे जस्ट पढ़े थोड़ा इंट्रोडक्शन में स्ट्रेस और स्ट्रेन में, वैसे समझिएगा क्या। तो जो तनाव बल है फ्रेंड्स, जो एक्सियली टेंसाइल लोड है, इसको ध्यान रखिएगा। इसको थोड़ा सा हम लोग डेफिनेशन लिखते हैं सब कि जब कोई भी बल किसी वस्तु या किसी कोई बॉडी या कोई स्पेसिमेन के अक्ष की दिशा में, ठीक समझ रहे हैं, या फिर दिशा में उसके अक्ष के समांतर, ठीक है, वस्तु के बाहर की तरफ लग रही है, ध्यान रखिएगा तनाव बल है, टेंशन है ना, नहीं बोलता है बहुत टेंशन है, तो ये क्या है, टेंशन क्या बाहर से क्रिएट होता है ना, अंदर से थोड़ी होता है। जब बाहर कोई आपका प्रॉब्लम आती है तो वही तो होता है टेंशन, तो बाहर जो खींचता है वो टेंशन है, और कंप्रेशन जो धकेला अंदर वो आपका वो है। तो बाहर जो खींच रहा है एकदम बिल्कुल बाहर जो खींच रहा है, बाहर की तरफ जो लग रहा है फोर्स, वही आपका टेंशन फोर्स है। तो मान लीजिए स्पेसिमेन है, ये फोर्स एफ हो गया, ये भी एफ है, सेम अमाउंट लेना, लोड है ना सेम अमाउंट। तो यहाँ ये मान लीजिए आप देखिए, अब ध्यान से मैं क्या बना रहा हूँ, ये आपका ये देखिए ऐसे है आपका, मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूँ एक स्पेसिमेन, एक ब्लॉक है, ब्लॉक का जो एरिया है देखें वो क्या है आपका स्क्वायर सेक्शन है। ये देखिए मार्क, ये हाँ, ये जो एरिया है ना फ्रेंड्स, ये क्या है, इसी को बोलते हैं क्रॉस सेक्शन एरिया, समझ रहे हैं फ्रेंड्स। ये मतलब कि इस जो फोर्स लग रहा है उससे जो क्रॉस सेक्शन एरिया लगा रहा है ना फ्रेंड्स, तो उसी को बोलते हैं, यानी उसको बोलते हैं अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ये होता है कि उसका क्रॉस सेक्शन एरिया कैसा है भाई, काट के देखो कितना रहा है, ये तनाव बल होता है, टेंसाइल लोड, इसे बोलते हैं टेंसाइल लोड। यानी जब किसी वस्तु पर वस्तु की अक्ष के अगर जो एक्सिस है उसके जब समांतर उसी के बाहर तरफ लग रहा है उसको बोलते हैं टेंसाइल लोड, और जब ये सेम अंदर लग जाएगा तो उसको बोलेंगे हम लोग कंप्रेसिव लोड। तो देखिए एक्सियल संपीड़न बल, संपीड़ित बल एक सेम है, तो एकदम बिल्कुल सी का अपोजिट है ना। ये जब बाहर खींच रहे हैं हम लोग, बाहर तरफ खींच रहे हैं, टेंशन है भाई, बहुत टेंशन है यार, घर की प्रॉब्लम है, ये है वो, मतलब बाहर ही टेंशन है ना बोलता रहो। और कंप्रेशन है थोड़ा बोलता है कंप्रेशन है, बहुत कंप्रेशन है, तो कंप्रेशन तो उसको अंदर दाब रहा है ना, फिर कंप्रेस कर रहा है ना। जैसे ना हम लोग देखें, आप लोग जब हम लोग साइकिल्स में के ट्यूब में हवा भरते हैं हम लोग एक पंप से, तो हम लोग उसको कंप्रेस करते हैं, ऐसे दाबते हैं अंदर की तरफ, देख रहे हैं, तब जाकर वहाँ से हवा निकलती है और जो कि ट्यूब फुला फुला फूल जाता है। तो समझ लीजिए, तो ये आपका एक्सियल जो एक्सिस है ना फ्रेंड्स, उसके लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस यानी लेंथ के लॉन्ग जो लंबी वाली एक्सिस है ना उसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, ठीक है। यानी जो लोड लग रहा है उससे भी एक्सिस है उसका परपेंडिकुलर मतलब लेंथ वाइज, लेंथ वाइज उसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, यानी कि आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस को बोलते हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये जो लॉन्गिट्यूडनल लेंथ के लॉन्ग और जो अगर आपका एक उसके जस्ट परपेंडिकुलर लगाना तो उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसवर्स एक्सिस, क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स, ठीक है।
चलिए, तो एक्सिस और, और दूसरी बात क्या है, देखिए कि जो बल है ना वो वस्तु की, वस्तु के अंदर तरफ लग रहा है ना, वस्तु के अंदर तरफ लग रहा है, उसको दबा रहा है, है ना, ठीक है, उसको जो है कि क्या कर रहा है, पुश कर रहा है, धक्का दे रहा है ना, उसको बोलते हैं पुश, अंदर की तरफ लग रहा है, वो आपका हो गया क्या चीज़, कंप्रेसिव फोर्स। अंदर कोई हम लोग धकेल रहे हैं, ऐसे पुश कर रहे हैं, धकेल रहे हैं, तो उसको बोलते हैं हम लोग कंप्रेसिव फोर्स, ठीक है। हम बाहर खींच रहे हैं कोई चीज़ें, ठीक है, उसको बोलते हैं हम लोग टेंसाइल बोलते हैं। एक जली लग रहा है, एक्सिस कौन सा है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है, ठीक है, इसको बोलते हैं longitudinally axially tensile load, longitudinally axially compressive load, ठीक है। ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स, इसको जाने बिना हम कुछ नहीं कर पाएंगे आगे। Stress आगे पूरा सोम अप या फिर mechanicsofsolid पढ़ लेंगे, अभी कुछ नहीं आएगा, बट आपको ये चीज़ जानना जरूरी है, ठीक है, कैसे लोड लग रहे हैं। और बिल्कुल जो लो-, लोड, लोड लग रहा है ना फ्रेंड्स, इसी लोड के करस्पॉन्डिंग आपके Stress आएंगे, फिर Strain आएंगे, बस ये चैप्टर आपका हो जाएगा कंप्लीट। और उसमें क्या रिलेशनशिप है आगे हम बात करते हैं। तो आइए बात करते हैं शियर फोर्स की। तो शियर फोर्स को तरह से बोलते, तरह से बोल सकते हैं हम लोग इसको, मेन जो होता है इसको बोलिए सतही बल या इसको बोलिए कर्तन बल। क्या इसको बोलिए, कर्तन बल। कर्तन तो काट दे, बस इतना रखे, इसको बोलते हैं कर्तन। स्पेशली हम कर्तन ही बल बोलते हैं, कहीं पूछे, पूछे शियर फोर्स क्या होता है उसको बोलिए कर्तन बल। तो देख लीजिए, मान लीजिए कोई एक स्पेसिमेन है, बनाइएगा बिल्कुल, जब भी किसी भी वस्तु के सरफेस के विपरीत दिशा में जब फोर्स लग रहा है ना, क्या जस्ट मतलब क्या है, कंजुगेट फोर्स लग रहा है। देखिए इधर धकेल रहा है, इधर धकेल रहा है, इधर से हम लोग फिक्स कर रखे हैं ऐसे और खींच रहा है, तो दोनों तरफ फोर्स लग गया ना, इधर अंदर तरफ ये बाहर तरफ। तो ये आर का सी एंगुलरली, एंगुलरली मतलब कोणीय विस्थापन हो जाता है, ऐसे कोणीय विस्थापन हो जाता है। तो जो इसका जो सरफेस है ना फ्रेंड, नीचे वाला देखिएगा, जो नीचे वाला जो उसमें खिंचाव आ रहा है ना, जैसे खिंचा रहा है। तो इसे एक और ले ले एग्जाम्पल लीजिए, एग्जाम्पल समझिए। और एक चीज़ ध्यान रखिए फ्रेंड, नोट्स के बारे में आपको जानना जरूरी है, कैसे बनाएंगे, और बुक तो पढ़िए, बिना बुक पढ़े नहीं होगा, चीज़ ध्यान रखिएगा, बुक बिना उठाए नहीं होगा, इसलिए बुक पे पढ़िए आप, मेरी बात सुनिए, उसके बाद बुक पढ़िए। तो यहाँ पे अगर ये रेबिट मान लीजिए ले लेते हैं हम लोग, ये आपको दो प्लेट्स को हम जो लोग जोड़े हैं दो मेंबर को, और ये फोर्स इधर से इधर खींच रहा है, ये देखिए मान लीजिए रेबिट है, इधर खींच रहा है और ये आपका बल इधर खींच रहा है। तो जब जोर से खींचेगा, ये जो आएगा ना यहीं पे सरफेस पे इसके, जहाँ पे इसका ज्वाइंट है आपको लग रहा है, वहीं पे ऐसा लग रहा है काट देगा उसको, चीर के निकल जाएगा, है ना, उसी को बोलते हैं सरफेस फोर्स, अरे शियर फोर्स। उसको आप देख लीजिएगा। या फिर हम लोग क्या देख, हम लोग आरी लेते हैं सा, आरी से हम लोग जब बांस या फिर कोई लकड़ी काटते हैं तो चीर देता है पूरा। तो शियर फोर्स जो शियर कैपेसिटी होती है ना फिर कम होती है, शियर स्ट्रेंथ। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो आगे की स्लाइड के है, लोड को जानने के बाद ही उसके करस्पॉन्डिंग Stress और Strain जानेंगे, यानी कि shear stress, stress, shear strain, tensile strain, ठीक है, axial tensile, axial compressive strain, stress, बाकी चीज़ें हम देखेंगे। तो बने रहिए चैनल पे। Thank you.
बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay friends, take care.